चुले एक बार फिर से आपको दिखाते हैं बाबा के सौ करून के सामराजिका सच क्या है बाबा खुद को प्रलय का देवता कहता है वो कहता है कि जब चाहे प्रलय ला सकता है वो प्रलय ले भी आया 121 जिन्दगियों को लील गया उसके फरेब उसके पाकर्ण की कहानियों से हात्रस मैनपुरियो रेटा की गलियां भरी पड़ी हैं पड़्डय लाने का दावा पड़्डय लाया भी बाबा स्वेंभू बाबा का हैंड पंप वाला प्रसाद डिजाइनर बाबा की सन कर देने वाली सनक मुझे आवा सकता परी तो में प्रस भी पेड़ा सकता हूं मुझे आवा सकता परी तो में प्रस भी लाँ सकता हूं सूरगपाल जाटव के उख्यात कांट से जैसे जैसे परदा उठने लगा है ये बावा बहुत बड़ा पाखंडी और खंगोर अंदिविश्वासी जमात का सरदार बनता दिख रहा है अंदिविश्वास की पठी अब भक्तों के आँखों से उतरने लगी है जिस बावा को लोग पूछते थे आज चप्पले पड़ रही है बावा सूरगपाल के चमतका लोग में क्या-क्या होता था ये बावा कैसे भोले-भाले भक्तों को चक्मा देता था सूरगपाल चाटव की रिलिस्ट में जुनिया की कुछ हकिकत अब तक आप जाण पाए होंगे लेकिन आज सूरगपाल चाटव के चाल, चरित्र और चेहरे पर चड़ी लेमिनेटिड आस्था की चादर के जीथड़े उड़ने वाले हैं सूरगपाल की संग कर देने वाली प्रबंच कथा का आरम करें उससे पहली ये देखिए कि जब हाथरस सत्संग भक्तल मची तब भक्तों की चान पर बनाई जब कोहरा मचा तो ये बाबा कैसे पूंश दबा कर परार हुआ सूरगपाल जाटव कितनी सुरक्षा में वारदात की जगह से परार हुआ देखिए इन तस्वीरों को ध्यान से देखना होगा जोकि बाबा कितना बड़ा फरतापी है इन तस्वीरों से इसकी पूल खुलपाई की सूरगपाल गाड़ी में सवार है उसका रास्ता साफ करने के लिए सलक किनारे दोनों तरफ सेवादारों की भोच लगी है बाबा अपनी गाड़ी में इत्मिनान से भाग रहा था वहीं भक्तों की भीड में मौत नाच रही थी जिन भक्तों को ठक कर ये बाबा एशो आराम का हर सामान जिता जुका है उन्हें दिल्पूल कलपता देख भी इसका कलेजा नहीं कापा अपनी जान बचाकर भाग रहा सूरगपाल जाटब लेकिन CCTV कैमरे में कैद हो गया इसे ही कैद हो रही है इस सूरगपाल बाबा की एक-एक डारस्तानी सबसे पहले पाखंड चारिये सूरगपाल के चडच घूल के छासे का सक जानिये जानिये कि जिस घूल को जुटाने के लिए सैटनों लोगों की सांसे थम गए उसे सूरचपाल हर मर्ज की दवा बना कर भक्तों को कैसे मरगला रखा है कासगन में सूरचपाल जाटव के लिए शुरधा की अन्हेर कर दी सिर्चक्रा देने वाली है भक्तों का दावा सूरचपाल जाटव के पैरों की धूल हर मर्ज की दवा भक्तों का दावा सुरजपाल जाटव के चड़नों के धूल से पेट दर्ब का इलाज भक्तों का दावा सुरजपाल जाटव धूल से करता था पाइल्स का इलाज भक्तों का दावा सुरजपाल जाटव धूल से जोड़ता था फूपी पसलिया भक्तों का दावा मंगलवार को सुरजपाल जाटाव के पेरों को धूर्च होता है चमतकार कोई बार भार को ना बिगरू कद भी मारी वगर उती है तो उसका पानी पीने से जहां पानी है न तो सारी भी मारियां खतम हो जाती है ड्रामे बाज डिजाइनर सूटपूट धारी बाल जाटाव के हाई टेक छलावे में आकर उसके भक चड़नो की धूल भाकते हैं और उसके आश्रम में लगे हैंड़ पंप के पानी को अमरीत जल समझ पीते हैं ये सारे जितने यहां पर सरदालू आते हैं वो सब यही कहते हैं कि बाबा के यहां का पानी पीने से हमारी सारी प्रेशनियां दूर हो जाती है जो अपने मन सच्चे भाव से हां लोग आते हैं उनको सरदाल जल से जल से वो ठीक होते हैं या प्रेमरी सरदाल सुरटपाल जाटव के लिए उसके भक आरती भी गाते हैं ये सुरटपाल जाटव के लिए लिखी गई आरती है उसका महिमा मंदन ऐसे किया गया है कि देवों के भी देव हैं लेकिन नीची जिन्दगी में सुरटपाल जाटव के एब ऐसे हैं जिसे जानकर उसके भक्तों की समीन हिल जाएगी मीडिया रिपोर्ट्स में सुरटपाल जाटव के पूर्व सेवादार रहे रंजीत सिंग के दावे से कई संसनी खेज सच उजागर हुए है रंजीत सिंग ने अपने इंटर्व्यू में दावा किया है कि सूरटपाल जाटव के आश्रम में 16 से 17 साल की कई लड़के रहती है जिन्हें ये अपनी शुष्या बताता है सूरटपाल इन लड़कियों से घलत काम भी करवाता है इतना ही नहीं बाबा सिग्रेट और शराब का नशेड़ी है रंजीत सिंग ने दावा किया है कि सूरटपाल जाटव ज्यादातर आश्रम में अवैद विर्माण करा रखा है सूरटपाल के पास जितनी भी गाड़िया हैं वो उसने दूसरों के नाम से खरीद रखी है रंजीत सिंग दावा करते हैं कि बाबा सूरटपाल जाटव के आश्रम की बसे भी दूसरों के नाम पर ली गई है यानि टोटल फर्जीवाला सुरगपाल चाटम ने सारा सामराज्य है फरेव की बुन्याद पर तान रखा है आस्था का बाजार सजाकर सुरगपाल चाटम ने अकूर दोलत जुटा रखी है जाहिर है इस दोलत की निगरानी के लिए और अपनी सल्तनत कायम रखने के लिए सुरगपाल को सेना की भी ज़रूरत है तो इस पाखंडी बाबा ने प्राइवेट आर्मी भी बना रखी है सूरच पाल की सिक्योरिटी पोर्स के लिए सीक्रेट कोर्ड वर्ड से चलती है बाबा की सुरक्षा में तैनाद लोगों को बाकाइदा कोर्ड वर्ड से जाना जाता था गुलाबी ड्रेस वाले सेव्यदारों को नाराणी सेना के नाम से जाना जाता है ब्लेक कमांडो यानि वो कमांडो जो बाबा के काफिले के साथ चलते हैं उन्हें गरूर योध्धा कहा जाता है। सर पर टोपा लगाने वाले और ब्राउन ड्रेस पहनने वालों को हरी वाहक कहा जाता है। सूरजपाल जाटव की सुरक्षा में तैनाद इन लोगों को बाकाइदा सेना की तर्ज पर टुकडियों में बाट कर रखा जाता है। जैसे बलैक कमांडो यानि गरुर योधा बीस बीस की तुकडि में होते हैं। लेकिन सूरटपाल इतनी पुखता सेक्योरिटी में क्यों रहता था क्या सूरटपाल चाटव को कोई खौफ खाय जा रहा था। सच में सूरटपाल को मालूम था कि एक न एक दिन उसकी पौल खुले की तो कि उसकी कारस्तानियों की कहानी सुनाने वालों की फर्मार है। सूरटपाल के बगल के गाउं में ही उसकी हकीकत सुनाने वाले मौजूद हैं। सूरटपाल का अगला सत्सांग सलाखों के पीछे तैय दिख रहा है। जोकि इसकी पाखंड मंडली के सेवादारों की गिरफतारी शुरू हो चुकी। इनके चेहरे पहचानली जी। ये सभी हात्रस कार्ड में गिरफतार हुए। लेकिन बाबा अपने किस आश्रम की बिल में दुपक कर बैखा है। उसके अड़े तक पुलिस अब तक क्यो नहीं पहुँच पाई। इसका जवाब भी सुनिए। लोग की गरफतारी हुई है, अलग-अलग जगे के रहने वाले हैं वो लोग। अब भी डीटेल्स आई हैं, कुछ फोटोग्राप साई हैं, कुछ पुस्टर बैनर्स आएं कुछ हम लोगों के द्वारा दे खूस्टाज बाब पुस्ताज का कशा हुएं लेकिन दोनों इनामी हो चुके हैं सुरजपाल पर कई लोगों ने इनाम का दावा किया हाथरत सल्संग के मुख्या आयोजन करता प्रकाश मदुकर पर एक लाग का इनाम पुलिस ने रखा है लेकिन सुरजपाल और उसका सेवादार प्रकाश मदुकर को आसमान खा गया या जमीन निगल गई ये सामने क्यों नहीं आ रहे सुरजपाल ने वकील के जरिये सफाई दे कर क्या इतने बड़े कांट से पल्ला जाड़ लिया है प्यूरो रिपोर्ट जुजेटी